आज का वीडियो होने वाला है फ्रेंड्स बहुत ही जायकेदार और स्वाद से भरा, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आई हूँ होटल और रेस्टोरेंट में बनने वाली मसालेदार dahi bhindi masala की स्पेशल रेसिपी। वो सीक्रेट टिप्स आपको बताऊंगी जो होटल और रेस्टोरेंट वाले भी इस्तेमाल करते हैं। फिर जो वो दही मसाला भिंडी बनती है जिसको हम चटकारे लेकर खाते हैं, आप बहुत ही आसानी से घर में बना लेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्पेशल dahi bhindi masala बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है 250 ग्राम भिंडी। इन दिनों तो भिंडी बहुत ही बढ़िया आ रही है, तो भिंडी को यहाँ मैंने पानी से अच्छी तरीके से धो लिया और कपड़े से बिल्कुल बढ़िया से पोंछ करके सुखा लिया है, जिससे कि इसमें बिल्कुल पानी ना रहे। तो ये देखिए, तो सबसे पहले भिंडी के हम ये आगे का और पीछे का जो किनारा है उसे कट करके अलग कर देंगे और इस तरह से किनारे कट करके बीच में से एक कट लगाएंगे। ऐसा कट लगाने से आप ये भी चेक कर सकते हैं कि अंदर से भिंडी सही है कि नहीं। परफेक्ट। अगर भिंडी छोटी हो तो इसी तरह रहने दें, अगर आपकी भिंडी लंबी हो तो दो भाग में कट कर लीजिए। तो सारी भिंडी बिल्कुल इसी प्रकार हम कट कर लेंगे। और ये लीजिए, भिंडी मैंने सारी इस तरह से काट कर तैयार कर ली है। अब देखते हैं नेक्स्ट स्टेप, क्योंकि हम बना रहे हैं होटल रेस्टोरेंट जैसी dahi bhindi masala, तो यहाँ मैंने लिया है आधा कप दही। तो यहाँ पर मैंने ये ताजा फ्रेश दही लिया है। अब दही को देंगे थोड़ा सा ट्रीटमेंट, यानी हम डालेंगे कुछ फ्लेवरफुल मसाले। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा हमारी ग्रेवी में। आप चाहें तो रेगुलर वाली मिर्च भी डाल सकते हैं। आधा छोटी चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी। बिल्कुल इसी तरह से dahi bhindi masala को होटल्स में तैयार किया जाता है। साथ ही यहाँ पर एक सीक्रेट चीज जो सारे होटल वाले डालते हैं और वो है आधा छोटी चम्मच सौंफ का पाउडर। ऑप्शनल है पर आप डाल के देखिएगा, एकदम मस्त स्वाद आएगा। और बढ़िया से दही को मसाले के साथ फेंट लेंगे। ये लीजिए, तो हमारा फिटा हुआ दही हो गया मसालों के साथ तैयार। इस तरह से दही को पहले प्रिपेयर करने से मसाले के साथ एक फायदा ये भी हो जाता है, मसाले बिल्कुल बढ़िया से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो जब आप ऑयल में दही डालते हैं तो दही फटने के चांसेस भी बिल्कुल नहीं रहते हैं। अब एक कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच डालेंगे ऑयल और भिंडी को करेंगे शैलो फ्राई। ऐसा करने से जो हमारी भिंडी है वो बिल्कुल स्टिकी नहीं होंगी, लसलसी नहीं होंगी और एकदम बढ़िया टेस्ट आएगा dahi bhindi masala में। गरम तेल में हमारी तैयार की हुई सारी भिंडी हम डाल देंगे। अब यहाँ भिंडी को हम लगभग तीन से चार मिनट के लिए बढ़िया से पका लेंगे, हल्का सॉफ्ट कर लेंगे। फ्लेम को रखेंगे मीडियम हाई। इस तरह से एक दो बार बीच में चलाएं और जैसे ही भिंडी हल्की सी नरम होना शुरू हो जाए इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। ये वो ट्रिक है जिससे भिंडी में बिल्कुल बराबर आपको नमक लगेगा, एकदम समान लगेंगी, बहुत बढ़िया लगेगी। और यहाँ देखिए भिंडी एकदम सॉफ्ट सी हमें लग रही है और कलर भी हल्का चेंज हो गया है। तो बस इस स्टेज पर हम भिंडी को पूरा निकाल लेंगे और गैस को बंद नहीं करेंगे, फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल लो।
अब इसी कढ़ाई में जो ऑयल बचा है थोड़ा सा ऑयल और ऐड कर लेंगे, लगभग एक बड़ा चम्मच के करीब। और इसमें सबसे पहले हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। जीरा के साथ ही हम इसमें डालेंगे दो पिंच हींग, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा हमारी ग्रेवी में। फ्लेम को यहाँ हम लो मीडियम रखेंगे जिससे कोई भी चीज जले नहीं। साथ ही यहाँ पर अब हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। लहसुन को बहुत ज्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है, बस इस तरह लगातार चलाते हुए हल्का सा सुनहरा कर लेंगे कि कच्चापन निकल जाए। लहसुन भी हमारा पक गया है और इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ दो मीडियम साइज की प्याज, जिसको मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया था। तो यहीं पर प्याज डाल देंगे। अब हम फ्लेम को करेंगे हाई और हाई फ्लेम पर प्याज को बढ़िया से भून लेंगे जब तक कि ये बढ़िया से गोल्डन ना हो जाए। प्याज जब भी इस तरह से डालें फ्लेम हाई रखें, इससे प्याज पानी नहीं छोड़ेगी, जल्दी भुन भी जाएगी, स्वाद अच्छा आएगा। तो लीजिए प्याज भी हमारी बिल्कुल बढ़िया से आप देख सकते हैं सुनहरी सी हो गई है। इस स्टेज पर फ्लेम को वापस से हम मीडियम कर देंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ तीन से चार हरी मिर्च। तो मैं यहाँ स्लिटेड हरी मिर्च डाल रही हूँ, छोटी छोटी थी तो मैंने ऐसे काट ली है। अच्छा, मेरे पास ना ये कुछ लाल वाली हरी मिर्च भी थी, फ्रेश वाली, तो ये भी मैंने कट कर ली है, बहुत सुंदर दिखेंगी भिंडी में। अगर लाल मिर्च ऐसे ना डालना चाहें तो दो सूखी लाल मिर्च भी यहाँ पर ऐड की जा सकती है। मिर्च को यहाँ हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। पहले मिर्च डालते तो पूरा स्वाद खत्म हो जाता है। मिर्च को हमेशा थोड़ा बाद में डालें, इससे पूरी सब्जी में फ्लेवर बढ़िया आता है। साथ ही यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट। इसको भी बढ़िया से भून लेंगे कि कच्चापन निकल जाए। तो इस स्टेज पर इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। इससे हमारी ग्रेवी में कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। चाहे तो आप देगी मिर्च डाल लीजिए या रेगुलर वाली मिर्च भी डाल सकते हैं। अच्छे से करेंगे सभी चीजों को मिक्स, जिससे मसाले भी बिल्कुल बढ़िया से पक जाए। फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए जिससे मसाले कोई भी जले नहीं। और यहीं पर मैं डाल रही हूँ इसमें लगभग चार चम्मच पानी, जिससे कि मसाले बिल्कुल बढ़िया से पक जाएं, जले नहीं। छोटी छोटी सी चीजें हैं लेकिन इनका आप ध्यान रखेंगे तो सब्जी में एक तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, उसकी रंगत बहुत बढ़िया आएगी। तो ये देखिए मसाले ने बिल्कुल बढ़िया से ऑयल रिलीज करना शुरू कर दिया है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ दो मीडियम साइज के टमाटर, जिनको बिल्कुल बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया। चाहे तो आप कद्दूकस से घिसकर भी डाल सकते हैं। और टमाटर को भी बढ़िया से पका लेंगे जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए, खटास कम हो जाए। एकदम बढ़िया से टमाटर को लगातार चलाते हुए पका लेंगे जिससे कि एकदम ये मैश सा हो जाए और ग्रेवी बिल्कुल बढ़िया गाढ़ी तैयार हो। यहीं पर हम थोड़ा सा डाल देंगे नमक, जिससे टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। अच्छा याद रखिए, हमने जब भिंडी को फ्राई किया था ना, शैलो फ्राई, तब भी थोड़ा नमक डाला था, तो यहाँ नमक की मात्रा उसी हिसाब से डालें। और इस पर हम लगा देंगे लिड, बिल्कुल फ्लेम को लो कर देंगे जब तक कि बढ़िया से टमाटर पक ना जाए, एकदम मैश ना हो जाए। तो लीजिए हमारे प्याज टमाटर सभी मसाले सब कुछ बिल्कुल बढ़िया से पक गए हैं। इस स्टेज पर गैस को कीजिए आप बंद, हल्का सा मिक्स को ठंडा होने दीजिए। लीजिए तो मिक्स हो गया ठंडा। अब जब मिक्स ठंडा हो जाए तो जो अभी हमने दही में मसाले फेंट करके रखे थे ना, सारे अब हम इसमें डाल देंगे। बढ़िया से पहले कर लेंगे मिक्स।
अब आप गैस को ऑन करें, फ्लेम को रखें यहाँ पर मीडियम हाई, बिल्कुल भी लो ना रखें फ्लेम को, वरना दही फट जाएगा, दानेदार सा हो जाएगा। बहुत ही जरूरी पॉइंट, यहाँ पर पानी आपको बिल्कुल ऐड नहीं करना है, वरना दही पतला हो जाएगा और फिर फट सकता है। बिल्कुल इसी तरह बिना पानी मिलाए आप दही को इस तरह से पकाइए। इससे जो हमारी ग्रेवी है उसमें रंगत बहुत अच्छी आएगी, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। मिक्स को लगातार चलाते रहेंगे और मसालों के साथ दही को बढ़िया से पका लेंगे। और ये देखिए बॉयल आना शुरू हो गया है। तुरंत से इस पर लगाएंगे लिड, जिससे कि छींटे ना आए और हमारी गैस ना गंदी हो। लिड लगा दीजिए और थोड़ी देर दही को इसी तरह पकने देंगे जब तक कि पूरी तरीके से दही ऑयल ना छोड़ दे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज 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 आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब जरूर करें। और ये देखिए मसाले भी बढ़िया से पक गए हैं और, और दही ने भी बिल्कुल बढ़िया से तेल को छोड़ दिया है। ये देखिए अब इस स्टेज पर हम डाल देंगे हमारी शैलो फ्राइड भिंडी और भिंडी को भी दही के साथ बिल्कुल बढ़िया से पका लेंगे, जिससे कि भिंडी में एकदम दही और मसाले का बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। यकीन मानिए जब आप इस dahi bhindi masala को मेरी इस रेसिपी से ट्राई करेंगे तो होटल रेस्टोरेंट की तो भूल ही जाएंगे और भिंडी जब भी घर में आएगी आप इसे ही बनाना चाहेंगे। जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएगी। साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, बाकी और कोई मसाला यहाँ डालने की हमें जरूरत ही नहीं है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा ना पानी डाल रही हूँ, क्योंकि हल्की सी ना ग्रेवी मुझे लिपटी हुई सी चाहिए। आप अगर ज्यादा ग्रेवी वाली पसंद करें थोड़ा ज्यादा पानी डाल दें, अगर आप ज्यादा सूखी पसंद करें तो पानी मत डालिए। थोड़ा सा मैं यहाँ पानी डाल रही हूँ, चार से पांच बड़े चम्मच के करीब, और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया थोड़ा सा बचा लेंगे बाद में गार्निशिंग के लिए। अच्छे से सभी चीजों को करेंगे मिक्स और सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए लो फ्लेम पर लिड लगा देंगे, जिससे सभी चीजों का जो फ्लेवर है आपस में मिलजुल जाए, एकदम बढ़िया गाढ़ी ग्रेवी हमारी बनकर के तैयार हो जाए। मेरे पूरे किचन में खुशबू फैली हुई है। मेरे घर के लोग कर रहे हैं इंतजार कि ये बढ़िया सी मसालेदार dahi bhindi masala उनकी प्लेट में कब आएगी। तो ये देखिए हमारी dahi bhindi masala एकदम परफेक्ट बनकर के तैयार हुई है। अब आप इसे रोटी, पराठा, राइस किसी चीज के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। मस्ट ट्राई रेसिपी है, बहुत ही पसंद आएगी आपको ये भिंडी की रेसिपी। तो कैसी लगी आपको आज की मेरी ये स्पेशल मसालेदार dahi bhindi masala की रेसिपी, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंड्स के साथ जरूर जरूर शेयर कीजिए और आपके अपने चैनल CookwithParul पर यदि आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। पास ही बनी बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे नए नए रेसिपीज के वीडियो आप रोज देख पाए मेरे साथ। सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट CookwithParul.com पर देख सकते हैं। Thank you for watching CookwithParul. जय हिंद, जय भारत।